हेलो एन वेलकम फ्रेंड्स आइए जानते हैं कि माइक्रोफ एक्सेस पे हम वैलिडेशन कैसे देंगे और यह वैलिडेशन टेक्स्ट के उपर है बेस्ट यहां से माइक्रोफ एक्सेस को मैंने ओपन कर लिया अब यहां पर क्या करना है देखिए यह डेट अव बर्थ है वैलिडेशन डोल पर और यहां पर वो वैलिडेशन हमें देना है मैं यहां पर लिखता हूँ इस नल या तो आप खाली छोड़ दीजे इस नल और और किया मैंने नॉट लाइक ओके नॉट लाइक ठीक है उस तरह की कोई भी वैल्यू एक्सेप्टेबल नहीं होगी ठीक है और यहां पर डॉट नॉटेट कोड्स में यहां पर इंटू का साइन लगाएंगे और स्क्वाइर बकेट बनाएंगे और यहां पर एक्सक्लेमेशन मार्क इसे बैंक भी बोला जाता है यह तो जड़ यही वैल्यू एक्सेप्टेबल होगी इसके सिभाए कोई भी तो यह हो गया और यहां से अब टेक्स्ट दे देंगे वैलिडेशन का जो भी टेक्स्ट है ठीक है तो टेक्स्ट में क्या हम देंगे वो समझना है टेक्स्ट में लिखेंगे एक्सेप्ट एक्सेप्ट इल्फाबेट नफिंग कि इस एक्सेप्टेट ओक्यो के एक्सेप्टेट अल्फाबेटम नथि एक्सेप्टेड़ी यह हमने देंगे दिया ओक्यों अब यहां पर सिंपल ही हमको करने है click ठेक है चलिया ये click करते हैं और देखते हैं कि क्या होता है अब यहां लिखते हैं राम एंटरफ्रेस करके नीचे आएंगे अब यहां पर फिर डेट अब देंगे हम तो डेट अब वर्त हमने दे दिया और यहां पर आप लिखेंगे श्याम वन तो जैसे ही वन लिखेंगे तो यह देखें यह क्या मैसेज आएगा एकसेप्ट सिवाए अलफबेट नथिंग इस एकसेप्टेड यानि कि अलफबेट के सिवाए कुछ भी एकसेप्टेड नहीं होगा तो यह आप देख सकते हैं कितनी असानी सी यह ग्लिडिशन डूल हम देख सकते हैं तो यहाँ पर पहले alphabet हटाना alphabet ही रखना होगा हमें number 60 होगे और यहाँ पर हमें देना होगा जैसे सपोज किजिए यहाँ पर 21 दे दिया हमने date ठीक है अब यहाँ पर देखते हैं कोई symbol जाएगा तो उमीद करता हूँ यह validation आपको जरूर समझ में आया होगा और इस तरह से करके आप एक बड़ा software create कर सकते हैं ठीक है अब देखिए यह सिर्फ मैंने alphabet लिखा तो यह alphabet acceptable है तो यह भी तरीका है जिससे हम software create कर सकते हैं और यह चोटी चोटी चीजे बड़े software को बनाने में काफी मदद करती है तो उमीद करता हूँ कि यह बात समझ में आज होगी कि यह validation हम कैसे दे सकते हैं अगर वीडियो बसंद आया तो इसको share करें thank you for watching this video